चुनाव के समय अपने वोट से इसका जवाब देगी जनता। और मैं कहता हूं कि दहाई का आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी। साढ़े चार, पौने पाँच वर्ष, उन्नीस साल पर भारी पड़ेंगे। अभी से संख्या हमारी ज़्यादा रहेगी ज़्यादा रहेगी, ये मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ। और पहले भी कहा कि दहाई भी पार करना इनके लिए मुश्किल हो जाएगा।
लोकसभा चुनाव खत्म होते ही झारखंड में विधानसभा को लेकर के सुगबुगाहट तेज हो गई थी और कहीं ना कहीं लोकसभा के दौरान ही सभी विधायक जो है वो अपने अपने क्षेत्र में पहुंच चुके थे अपनी अपनी चीजों को लेकर के। वहीं दूसरी ओर जिस तरीके से चर्चाएं चल रही है कि सितंबर में ही आचार संहिता झारखंड में लग सकती है, क्योंकि कई सारे अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग है और इस वजह से ही ये पूरी प्रक्रिया जो है वो शुरू हो सकती है। इस वक्त हमारे साथ पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर मौजूद हैं। हम इनसे जानेंगे कि आखिर इस सारी चीजों को कैसे देखते हैं, क्योंकि झारखंड में समय से पहले ही चुनाव होने की तैयारी चल रही है। सर, समय से पहले ही चुनाव होने की तैयारी चल रही है, कैसे देखते हैं सर?
आ, ये चुनाव आयोग का विशेषाधिकार है कि कार्यकाल पूरा होने के छः महीने पहले चुनाव आयोग किसी भी राज्य में या किसी भी, चाहे लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का चुनाव हो, उनका विशेषाधिकार के अंतर्गत आता है और वो चुनाव करा सकते हैं। लेकिन हमारे राज्य की जो परिस्थितियां हैं कि अभी हमारा कार्यकाल पाँच जनवरी तक है, जो हमारी सरकार अभी चल रही है, इस राज्य में जो चुनाव हुए थे दिसंबर में परिणाम आए थे, और हमारा सितंबर अक्टूबर का जो महीना होता है वो त्योहारों का महीना होता है। बहुत सारे पर्व त्यौहार होते हैं, गणेश पूजा से लेकर दुर्गोत्सव, दीपावली, छठ, ये सारे आयोजन होते हैं। तो ऐसे समय में निश्चित रूप से चुनाव कराना यहाँ के लिए तो, हमारे राज्य के लिए तो हितकर नहीं होगा। और ऐसी कोई परिस्थिति भी नहीं है कि यहाँ चुनाव कराना अभी पूरी तरह से एकदम नितांत आवश्यक है। चुनाव समय पर होने चाहिए, हम तो इसके पक्षधर हैं। लेकिन चुनाव आयोग जब चाहे चुनाव कराना, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग जैसे और तीन राज्यों के अलावा झारखंड में भी जो तीन साल से अधिक समय से जमे हुए अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, आ, उनका तबादला का निर्देश दिया है चुनाव आयोग ने यहाँ राज्य चुनाव निर्वाचन को। तो ये लग रहा है कि समय से पहले चुनाव होगा और हमें इससे किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम हमेशा तैयार रहते हैं चुनाव के लिए, क्योंकि जनता चुनावों में जनता के हाथों में फैसला होता है, जनता तय करती है सब कुछ। तो हमें जनता पर भरोसा है, अपने काम पर भरोसा है, इसलिए जब भी चुनाव हो हम पूरी तरह से तैयार हैं।
मिथिलेश जी, एक और सवाल है, जिस तरीके से अभी जनता के बीच आप जा रहे हैं, लगातार कई मुद्दों को लेकर के BJP आप लोगों को घेर रही है, सरकारी नौकरी हो, और यहाँ पर अगर बेरोजगारी भत्ता हो, कई ऐसे मुद्दों को लेकर के वो घेर रही है। और उनका कहना है कि हम सिर्फ इसी मामले को लेकर के क्षेत्र में जाएंगे कि हेमंत सरकार ने जो वादा किया था वो वादे ही वो पूरे नहीं कर पाए।
देखिए, BJP घेर नहीं रही है, BJP घिर गई है पूरी तरह से, ये कहे तो उचित होगा, क्योंकि उनके पास कोई मुद्दा ही नहीं रह गया है। कल देखा आपने, जब हमारे नेता सदन माननीय मुख्यमंत्री जी का जब वक्तव्य हो रहा था तो किस तरह का उनका कृत्य था, किस तरह से वो लोग हल्ला हंगामा मचा रहे थे। तो ये इस बात का परिचायक है कि ये पूरी तरह से हताश, निराश हो गए हैं और खिसियानी बिल्ली खंभा खंभा नोचे वाली कहावत चरितार्थ कर रहे हैं। ये जब जनता के बीच जाएंगे तो जनता इनसे सवाल करेगी कि आपने क्या किया, आपने अपने पाँच साल के कार्यकाल में जो विपक्ष की जिम्मेदारी आपको सौंपी थी जनता ने, आ, उस जिम्मेदारी को आपने किस तरह से निभाया, कौन से जनहित के मुद्दे उठाए, आ, कौन से अपने क्षेत्र के मुद्दे उठाए, इस पर सवाल करेगी। पांचों साल इन्होंने सदन को बाधित करने का काम किया है, अपने क्षेत्र के मुद्दों, प्रश्नकाल को बाधित करने का काम किया है। ये सारे जनता के जहन में अच्छी तरह से हैं और अपने चुनाव के समय अपने वोट से इसका जवाब देगी जनता। और मैं कहता हूं कि दहाई का आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी। जो काम आज 19 साल पहले हो जाने चाहिए थे, जिस उद्देश्य से इस राज्य का निर्माण कराया गया, आज इन साढ़े चार पौने पाँच वर्ष उन्नीस साल पर भारी पड़ेंगे। हम गिनती नहीं गिना सके हैं कि कितनी योजनाएं हमने लागू की हैं अंतिम पंक्ति के लोगों को लक्ष्य करके, और इसी का ये परिणाम है कि ये इस तरह के हथकंडे अपना रहे हैं। कभी सदन पर कब्जा कर लेते हैं, कभी हल्ला हंगामा करते हैं, कभी मुख्यमंत्री कक्ष का घेराव करते हैं। तो ये उसी का परिणाम है, हताशा का परिणाम।
मतलब एक बार फिर से आप लोग सरकार बनाने जा रहे हैं 2024 में।
निश्चित रूप से आ, अभी से संख्या हमारी ज़्यादा रहेगी, ज़्यादा रहेगी, ये मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ। और पहले भी कहा कि दहाई भी पार करना इनके लिए मुश्किल हो जाएगा।
तो देखिए, ये थे हमारे साथ मंत्री मिथिलेश ठाकुर, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी, क्योंकि उनके पास मुद्दे ही नहीं बचे, वो खुद ही घिर चुके हैं सभी मामलों को लेकर के। फिलहाल इस खबर में हमारे साथ इतना ही। सहयोगी उमेश के साथ मैं पूजा दुबे, 99 न्यूज रांची।